And welcome to EduTech. मैं मोहित स्वागत करता हूं आपका इस बेहतरीन सेशन में। और ये चौथा पार्ट है अपनी सीरीज़ का, और पहले तीन जो वीडियो हैं, तीन जो पार्ट हैं वो आ चुके हैं। उनकी जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगा, वहाँ से जाके आप चेक कर लेना। ये चौथा पार्ट है, ठीक है। तो चलते हैं फिर अपने क्वेश्चन की तरफ। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। भाई साहब मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है कि मैं किसी के काम आ रहा हूँ, ठीक है। मेरी वजह से किसी को कुछ समझ में आ रहा है तो मैं अपने आप को बहुत ही गौरवान, गौरवा क्या बोलते हैं उसे, गौरवशाली महसूस कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें भाई, रिक्वेस्ट है आपसे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट की तरफ चलते हैं बिना किसी देरी के। Okay, the question number thirty first is a dash is approximately one billion byte. एक बिलियन बाइट के बराबर क्या होता है? आईबीपीएस क्लर्क 2015 में, एसबीआई पीओ 2015 का क्वेश्चन है, ठीक है। बहुत बार रिपीट होता है ये, तो दो बार का ट्रेंड है बस जो मेरे पास आया है, जहाँ से मैंने उपलब्ध कराया है। हर बार रिपीट होता है ये, ये क्वेश्चन। मतलब ऐसे भी बताऊंगा मैं क्या है ये। बेसिक यूनिट होती है ये मेजरमेंट की कंप्यूटर में, उनसे हर एक ना एक क्वेश्चन तो बनता ही बनता, अभी भी बनेगा, मैं लिख के दे रहा हूँ, अभी भी बनेगा। तो चार ऑप्शन है इसके, किलोबाइट, बिट, गीगाबाइट या मेगाबाइट, ठीक है। तो चलते हैं इसके आंसर की तरफ। उम्मीद है आपने आंसर ज़रूर दिया होगा। इसका आंसर है सी, गीगाबाइट, यानी कि जीबी, जिसे हम जीबी बोलते हैं। भाई फ़ोन कितने जीबी का है? सोलह जीबी रोम का, ठीक है। तो ऐसे अब हम बात कर लेते हैं इनके बारे में, ये क्या है क्या नहीं है, कैसे कन्वर्ट करते हैं कैसे नहीं करते हैं, ठीक है। समझा देता हूँ आपको एक टेबल की तरह। ये होती हैं basic unit of memory measurement, कि मेमोरी को किस आधार पर हमने मेजर करना है। सबसे छोटी होती है वन बिट। वन बिट क्या होती है? हमारे कंप्यूटर में क्या होता है कि कोई भी डेटा होता है वो जीरो और वन की फॉर्म में होता है, उन्हें हम बोलते हैं बाइनरी डिजिट फॉर्म, ठीक है। और अगर कोई भी डेटा जीरो है तो एक वन बिट है, वन है तो भी वन बिट है, यानी कि सबसे छोटी जो इकाई है, सबसे छोटी जो बेसिक यूनिट है मेमोरी की, वो वन बिट होती है, जिसे हम जीरो या वन से डिनोट करते हैं। उससे थोड़ी सी बड़ी होती है चार बिट की। एक बिट था तो चार बिट हो गए, तो चार बिट मिलके एक निब्बल बनाते हैं। This is the most important question, बहुत ही ज़्यादा, मतलब कि जितनी बार ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में रिपीट होता है ना ये क्वेश्चन वन निब्बल वाला, शायद ही कोई होता होगा कंप्यूटर से। ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होता है कि चार बिट में एक निब्बल होते हैं या एक निब्बल में कितने बिट होते हैं।
समझ गए बात को? आगे चलें। फिर बढ़ जाएगा आठ बिट का मामला। आठ बिट में एक बाइट होता है और एक बाइट यानी कि दो निब्बल के बराबर होता है। जैसे कि एक जो निब्बल है वो चार बिट के बराबर होता है। समझ गए यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं है। अगर हम चार बिट और ऐड कर देंगे तो दो निब्बल हो जाएंगे ना, ठीक है। लेकिन वो किसके बराबर है? वो एक बाइट के बराबर है। आठ अगर बिट हो जाएगा तो एक बाइट के बराबर है। ओके, ये तीनों बराबर है, आठ बिट बराबर है एक बाइट बराबर है दो निब्बल। अब बात करते हैं एक हजार चौबीस बाइट्स की। यहाँ पर एक बाइट की वैल्यू आठ बिट है तो एक हजार चौबीस बाइट की वैल्यू क्या हो जाएगी? मल्टीप्लाई बाई आठ बिट, अगर बिट में निकालना है तो। तो ये किसकी इक्वल होती है? वन के बी के, वन किलो बाइट, किलो बाइट जिसे बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि मोबाइल फ़ोन में आपने आपने देखा होगा कि कुछ के बी की पीडीएफ फाइल होती है या कुछ इमेजेस होती हैं जो पुराने फ़ोनों में खींची गई होती हैं, वो केबीज़ में होती है, दो सौ, तीन सौ, या फिर आप जब कभी भी ऑनलाइन फॉर्म भरते हो ना आईबीपीएस का या, या पीओ का, उसमें लिखा होता है पचास के बी से लेकर सौ के बी तक के बीच का, तो किलोबाइट, समझ रहे हो ना। आगे चलूं तो एक हज़ार चौबीस किलोबाइट। अब पहले एक किलोबाइट की वैल्यू कितनी थी? एक हज़ार बाइट्स। अब एक हज़ार चौबीस किलोबाइट की वैल्यू कितनी है? एक एम बी, यानी कि एक मेगाबाइट। सो यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं कि एम बी की फुल फॉर्म क्या है? मेगाबाइट है। के बी की फुल फॉर्म फुल फॉर्म क्या है? किलोबाइट है। निब्बल किसे कहते हैं? चार बिट को निब्बल कहते हैं। सबसे छोटी इकाई क्या है? वन बिट, यानी कि बिट इकाई है सबसे छोटी। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। एम बी तो सबको पता होगा कि पाँच एम बी का मेरी पचास एम बी खत्म होगी, सात सौ खत्म होगी, आठ सौ खत्म होगी। तो ये डेली का सबका रूटीन है, आई गेस सबको समझ आता होगा। अब एक हज़ार चौबीस एम बी में एक जी बी बनता है, शायद डेढ़ जी बी मिलता है जियो का, का जो रिचार्ज है, और दो जी बी वाला भी है तो दो जी बी में आपको मिलेगा दो हज़ार अड़तालीस एम बी, यानी कि दो हज़ार तो एम बी मिलेंगी, उस अड़तालीस ज़्यादा ही मिलेंगी। समझ गए जी बी वाला कंसेप्ट। और एक हज़ार चौबीस जी बी में वन टी बी होता है, समझ रहे हो। वन टी बी कहाँ आपने सुना होगा, मैं बता रहा हूँ, आपने सुना होगा कहीं हार्ड डिस्क, जैसे आप लैपटॉप खरीदते हो अभी हाल फिलहाल में, तो वो वन टी बी से चल रहे हैं हार्ड डिस्क में, उसमें वन टी बी हार्ड डिस्क होती है और शायद आठ जी बी रैम होती है, ठीक है। तो वहाँ से आपने पढ़ा होगा। पेटाबाइट अभी तक आपकी नज़रों में आया नहीं होगा, हालांकि अगर आप कंप्यूटर फील्ड से रहे हैं तो आपको पेटाबाइट ज़रूर पता होगा, ठीक है। तो एक हज़ार चौबीस टी बी में एक पेटाबाइट होता है। सबसे बड़ी यूनिट क्या है अभी तक की? अभी तक की जो इस इस में है, अभी तक एडवांस में नहीं जाना है हमें, बहुत कॉमन सी चीज़ है, पेटाबाइट ही पूछेगा वो, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं पूछ सकता। छोटी बिट क्या है? वन बिट।
छोटी इकाई, सबसे छोटी वन बिट। ओके, आगे चलो। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, बहुत काम आएगा। आगे चलता हूँ मैं। Question number 32, which of the following is correct sequence of the smallest to largest unit of the storage size? आपने अभी टेबल पढ़ी है, स्मॉलेस्ट से हम स्टोर लार्जेस्ट में जाना है, ठीक है। इजी क्वेश्चन है लेकिन आप फंसोगे, ट्रिकी है, दिखाऊँगा आपको। SBI PO Mains 2020 में आया हुआ क्वेश्चन, सोचिए उस टेबल से कितने, टेबल कितनी इंपॉर्टेंट है, तो टेबल का आप स्क्रीनशॉट लेके रख लें अपने फ़ोन में, ठीक है, ज़रूरी है, याद करते रहिए बीच बीच में। तो option A, option B, option C और ऑप्शन डी। अभी आपने टेबल अच्छे से पढ़ी है, वीडियो को पॉज करें, अच्छे से ऑप्शन चेक करें, फिर आंसर दें, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो पॉज करी होगी और इसका आंसर ज़रूर दिया होगा। मैं चलता हूँ इसके आंसर की तरफ। इसका आंसर है डी, किलोबाइट, मेगाबाइट, गीगाबाइट और टेराबाइट और पेटाबाइट। समझ गए? ठीक है, चलूं आगे। देखिए इसमें क्या है, पेटाबाइट इसमें पहले आ गया, किलोबाइट भी पहले आ गया। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ वो, हाँ ये देखिए K B, M B, G B, T B, P B, आप शॉर्ट फॉर्म में याद कर सकते हो, ठीक है। तो टेबल शायद आपको याद रहे ना रहे, लेकिन आपको तो ये ज़रूर याद रह जाएगा कि के बी पहले आता है, एम बी फिर आता है, फिर जी बी आता है, फिर टी बी आता है, फिर पेटाबाइट आता है, पी बी। ओके, तो 32 क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। 33 में चले। C D ROM is an example of, C D ROM compact disc, C D को क्या बोलते हैं, फुल फॉर्म में पूछ सकता है, compact disc is an example of, ठीक है। अरे बाबा भाई साहब, आरबीआई ग्रेड बी, वाह। देख क्वेश्चन अच्छा है, सी डी रोम आपने पढ़ा होगा लेकिन ये नहीं पढ़ा होगा वो कौन सी डिवाइस है, है ना। Input device, output device, both A and B, memory device. देखिए वीडियो को पॉज करिए, अच्छे से आंसर दीजिए, जबरदस्त क्वेश्चन आ रहे हैं अभी तक, मजा आ रहा है पूरा मतलब सेशन में। और मैं चलता हूँ आंसर की तरफ, आपने आंसर जरूर दिया होगा इसी आशा के साथ। तो इसका आंसर है D, memory device. CD compact device में क्या करते हैं भाई, कुछ डेटा तो फिल करते ही ना, कुछ तो डेटा उसमें फिल रहता है ना सीडी में, तो CD ROM is memory device, ठीक है। आगे चलें, खतरनाक क्वेश्चन आ रहे हैं भाई। 34, amount of memory RAM और रोम इज मेजर्ड इन। ये लीजिए भाई, कोई भी मेमोरी है, रैम है या रोम है, किसमें मेजर करते हैं? अभी पढ़ा था हमने, अभी टेबल में, टेबल से ही क्वेश्चन, लेकिन घुमा फिरा के क्वेश्चन है, तो टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है।
ऑप्शंस ए, बी, सी और डी। और क्लर्क मेन एग्जाम में पूछा गया, आसान है मानता हूँ, फिर भी बताइए आप। ठीक है, आसान क्वेश्चन आसान ही आएंगे लेकिन ट्रिकी आएंगे, घुमा फिर आगे आएंगे बस। आपका रिवीजन अच्छे से है, अपनी वीडियो अच्छे से देखी है, बात अच्छे से सुनी है, तो कोई मतलब ही नहीं है कि आप उसमें फंसो। इसका आंसर है डी, मेगाबाइट, एमबी। ठीक है, बिट्स और बाइट्स में देखिए आप बोलेंगे कि सर मेगा बिट भी, मेगा बिट तो कुछ होता ही नहीं है भाई, और बिट्स सबसे छोटी इकाई होती है, बाइट्स उससे थोड़ी सी बड़ी होती है। तो हम कभी भी बाइट्स में और बिट्स में डेटा को रिकॉग्नाइज नहीं कर पाएंगे, याद नहीं कर पाएंगे, वो ज़्यादा बड़ा नंबर हो जाएगा। तो ऑप्शन के हिसाब से फिट क्या बैठता है, मेगाबाइट बैठता है। ठीक है, समझ रहे हो बात को? आगे चलूं क्वेश्चन नंबर 35 की तरफ। F D D stand for, अब बताइए आप, आईबीपीएस क्लर्क मेन 2019 का क्वेश्चन है। ए, बी, सी और डी। आपने कभी तो पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो मैं बताऊंगा आज, एक आंसर तो दीजिए आप। ठीक है, आंसर देके देखिए, यहाँ पे कोई नंबर नहीं कट रहे हैं आपके। सोचिए, थोड़ा सा, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, वीडियो को पॉज कीजिए, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, अच्छे से ऑप्शन पढ़िए, फिर आंसर दीजिए। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपने आंसर दिया होगा। मैं चलता हूँ आंसर की तरफ। इसका आंसर है floppy disk drive. Floppy disk क्या होती है? पहले हमारे पास हार्ड डिस्क नहीं थी, कंप्यूटर ज़्यादा बड़े नहीं थे, तो हम छोटी सी फ्लॉपी डिस्क में डेटा थोड़ा बहुत स्टोर कर पाते थे। अभी तो हार्ड डिस्क है, एस डी डी है, तो अभी तो हम डेटा भर भर के यूज़ कर रहे हैं, मतलब स्टोर कर रहे हैं पूरा। तो पहले क्या था, फ्लॉपी डिस्क हुआ करती थी। ठीक है, उसमें हम अप्रॉक्स 3 से 4 एम बी का ही डेटा स्टोर कर पाते थे। अब बात करते हैं एक और इम्पोर्टेंट चीज़ की, डीवीडी। डीवीडी की फुल फॉर्म क्या है? Digital video disc. भैया फुल फॉर्म का झंझट जो है ना, हमें सीडी डीवीडी हमने सब पढ़ा हुआ है, लेकिन हमें फुल फॉर्म याद नहीं है। अब वो फुल इजी क्वेश्चन है, हम सोचेंगे इतना इजी क्वेश्चन हमें नहीं आता, और आते हुए भी कई बार ऑप्शन में गलत टिक हो जाता है, फिर से दिमाग खराब। तो इसे अच्छे से याद कर लीजिएगा। डीवीडी क्या होता है? Digital video disc. एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चन बनाए मैंने, सोचिए। तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले भाई, आपसे रिक्वेस्ट है, और लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जिस ग्रुप में आप जुड़े हुए हैं, सबको बताएं कि यहाँ पे सीरीज चल रही है बहुत तगड़ी। ठीक है, 4 पार्ट उसके हो चुके हैं, चौथा पार्ट है, पांचवा कल आएगा।
तो फिर चलते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। सब्सक्राइब आपने ज़रूर किया होगा, इसी आशा के साथ चलते हैं थर्टी सिक्स क्वेश्चन पर। Hard drive is use to store. Hard drive किस लिए यूज होती है, मतलब क्या डेटा उसमें स्टोर होता है? एक, दो, तीन और चार। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अच्छे से समझाऊंगा, प्यार से समझाऊंगा क्या सीन है क्या नहीं है, ठीक है। हम्म, पूरा बताऊंगा आपको, समझिए। पहले वीडियो को पॉज करा, आंसर दिया। इसका आंसर है परमानेंट डेटा। देखिए कोई भी हार्ड ड्राइव होती है, अगर मान लीजिए मैंने इसमें कोई फोटो डाल दिया, ठीक है, या कोई भी ऐसा म्यूजिक डाल दिया, कुछ भी डेटा मैंने डाल दिया, तो हम उसमें रीड राइट नहीं कर सकते हैं, समझ गए? तो हम उसको मॉडिफाई नहीं कर सकते, सिंपल भाषा में मॉडिफाई नहीं कर सकते हम। एडिट एक अलग चीज है, हम उसी में मॉडिफाई नहीं कर सकते, एडिट का ऑप्शन अलग है, ठीक है। अब नॉन वॉलेटाइल और वॉलेटाइल क्या होता है भाई, सबसे पहले मैं बता दूं आपको वॉलेटाइल मेमोरी क्या होती है, ठीक है। अगर आपने कोई डेटा स्टोर किया है, ठीक है, मान लीजिए कोई डेटा आपने स्टोर किया है किसी भी फॉर्म में है, और आपकी जो पावर है पीसी की वो चली जाती है, यानी कि लाइट आपकी चली जाती है, तो क्या होगा, वो जो डेटा है ना खत्म हो जाएगा, मतलब आपकी सारी मेहनत खत्म, बाबा टाटा। <laughs> सिंपल भाषा में बताता हूँ, जैसे कि आप कोई चीज़ टाइप कर रहे हैं वर्ड में, ओके, और आपने उसको सेव नहीं किया, तो जब आपका पीसी बंद हो जाएगा तो वो तो सेव नहीं दिखाएगा, समझ रहे हो ना बात को? वही है वॉलेटाइल मेमोरी। और नॉन वॉलेटाइल मेमोरी क्या होती है, अगर पावर चला भी जाए, आपने जितना टाइप किया है ना वो उतना रहेगा उसके अंदर, ठीक है। अगर आप मान लीजिए आपका पीसी है, आपने कुछ टाइप करा है और वो, अ, लाइट चलेगी, आपका पीसी बंद हो गया, लेकिन आपने दोबारा ऑन किया जो लाइट आई तो डेटा ऐसे कैसे था, इसका मतलब वो नॉन वॉलेटाइल मेमोरी है उसके अंदर। समझ गए बात को? टेम्परेरी क्या होता है? टेम्परेरी कुछ नहीं होता, टेम्परेरी डेटा होता है कुछ समय के लिए बस। आगे चलें क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। मजा आ रहा है ना सेशन में, मजा आ रहा है? ठीक है। अभी जो मैंने बोला है ना वो आपको आगे काम आएगा, अभी अभी क्वेश्चन में पूछूंगा आपसे। Dash memory in computer is where information stored while it is being accessed और worked on by the processor. ठीक है, आईबीपीएस पीओ मेंस 2019, अरे वाह। Memory in computer is where information stored. ठीक है, एक ऐसी मेमोरी बताओ भाई जहां पर इंफॉर्मेशन स्टोर होती है और एक्सेस हो जाती है जब प्रोसेसर उसे काम लेता है, ठीक है। वीडियो को पॉज कीजिए, इजी क्वेश्चन बताऊंगा आपको। इसका आंसर है डी रैम। रैम एक ऐसी मेमोरी है, रैम क्या होता है? रैंडम एक्सेस मेमोरी। रोम क्या होता है? रीड ओनली मेमोरी। तो ये छोटे छोटे हैं और छोटे छोटे कंसेप्ट हैं, इनकी फुल फॉर्म आपको याद होनी। Random access memory, ROM access ROM, अरे सॉरी यार, random access memory, read only memory, हाँ ठीक है, ठीक है, रीड ओनली मेमोरी। समझ गए बात को? इसका आंसर है डी रैम। रैम एक ऐसी मेमोरी है वेयर हम इंफॉर्मेशन स्टोर करके जब तक वो एक्सेस होती है तो प्रोसेसर के द्वारा उसको एक्सेस और काम में ले, ले सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 38 की तरफ चलते हैं। कैशे मेमोरी, कैशे मेमोरी क्या होती है बताऊंगा आपको, इंटरेस्टिंग टॉपिक है। और कैशे मेमोरी क्या होती है, जब कभी भी आप, आपने देखा होगा कि आप जैसे कि गूगल में आप फ्लिपकार्ट सर्च कर रहे हैं, ठीक है, फ्लिपकार्ट पे आपने कुछ भी सर्च करा, मान लीजिए आपने कंप्यूटर अवेयरनेस की बुक सर्च करी कोई भी, और वो आप उसमें लगे रहे 3-4 घंटे तक, मिली नहीं आपको अच्छे वाली, तो क्या करोगे आपने फिर वो साइट बंद कर दी, बंद कर दी आपने, नेट बंद कर दिया आपने, दो थोड़ी देर बाद नेट चलाया तो आपने चलाया गूगल पे ही कुछ और चलाया, तो वो क्या करेगा, वो कैशे मेमोरी से आपका डेटा उठा कि इस बंदे को क्या पसंद है, इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीज़ें वहां से उठाकर कैशे मेमोरी से, तो वो वहां पर आपके पेज पर शो कर देगा। कई बार आपने इसको नोटिस किया होगा। कैशे मेमोरी क्या होती है, हमारी हिस्ट्री बोल सकते हैं आप उसके उसे, ठीक है, एक ऐसी हिस्ट्री जो परमानेंट नहीं है, परमानेंट नहीं है, समझ रहे बात को, परमानेंट नहीं है। हाँ कुछ समय के लिए है, कैशे मेमोरी कुछ समय के लिए रहता है। कैशे मेमोरी को आप क्लीन कर दोगे तो खत्म मामला, कुछ नहीं मिलेगा आपको, ना ही आप फंसोगे कभी हिस्ट्री के चक्कर में, ठीक है। इसका आंसर है सीपीयू और रैम के बीच में काम करती है कैशे मेमोरी, ठीक है। आगे चलें, 39, what is the main folder on storage device. Storage device के अंदर मेन फोल्डर क्या होता है भाई? आपने अभी कभी नया लैपटॉप या नया पीसी लिया होगा तो एक फोल्डर उसके अंदर बना आता है सी नाम से, उसको बोलते हैं रूट डायरेक्टरी। क्या बोलते हैं? रूट डायरेक्टरी। उसके बारे में पूछा गया। क्वेश्चन इजी है, घुमा दिया गया बस, इजी है ना। अब इसमें बोल रहे थे कि सी फोल्डर होता है, आप लिखते हाँ, लेकिन उसने दिया था रूट डायरेक्टरी।
तो रूट डायरेक्टरी होता है भाई उसका नाम। आगे चले, Question number 40 and the last of the video. चार पार्ट हमने कंप्लीट कर लिए हैं आपके, बहुत बहुत आपको धन्यवाद। और ये आखिरी क्वेश्चन है इसका, आगे भी ये सीरीज चलती रहेगी। Cache and main, main memory will not be able to hold their content when the power is off, they are. देखा अभी मैंने एग्जांपल दिया था, कैशे मेमोरी और मेन मेमोरी एक ऐसी मेमोरी है जो अपना कंटेंट होल्ड करके नहीं रख सकती जब पावर चली जाती है तो। इसका तो आंसर आपको देना चाहिए बिना ऑप्शन के। चलो फिर भी ऑप्शन दे देता हूँ मैं आपको, ठीक है। मतलब कि कैशे मेमोरी और मेन मेमोरी जो है पावर ऑफ हो जाने के बाद अपना डेटा खो देती है। अब बताइए, ठीक है, बताऊं मैं, इसका आंसर है वोलेटाइल मेमोरी। वोलेटाइल मेमोरी क्या होती है? जो लाइट चले जाने के बाद या करंट चले जाने के बाद या पीसी ऑफ हो जाने के बाद अपना जो डेटा आपने अभी तक टाइप किया था विदाउट सेव के, वो सेव नहीं होगा। समझ गए बात को? उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब ज़रूर करें भाई, और वीडियो को लाइक करें जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता रहे, ठीक है। कमेंट ज़रूर करें कि आपके कितने क्वेश्चन अभी तक ठीक हुए हैं आउट ऑफ 10 और आउट ऑफ 40 टोटल, अगर आपने चार वीडियो देख लिए तो। वीडियो अगर आपको चारों देखनी है तो नीचे, अ, लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप देख सकते हैं। मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, थैंक यू.